पूर्णिया का हॉसिंग बोर्ड भले ही के हर्थाना से महज कुछ कदम की दूरी पर हो किन्तु इसके बाबजुद यहां नसेडियों, जुवारियों, सराबियों और और समाजिक तत्वों का जमाबड़ा लगा रहता है और सधारन वेक्ती, शिन्तई, चोरी और पिटाई के शिकार होते रहते हैं किन्तु पूलिस इसके बाबजुद भी वैसे और समाजिक तत्वों पर कुछ नहीं कर पा रही है जिससे और समाजिक तत्वों का मनोबल लगातार बढ़ता ही जा रहा है आलम यह है कि सब लोगों, महिलाओं, बच्चों का घरों से बाहर निकलना भी मुश्किल हो रहा है चिन्तई करने वालों का तांडब ऐसा है कि अगर वो चिन्तई करने में असफ़ल होता है तो पिटाई करने पर भी उतारू हो जाता है उसी का सिकार अस्थाने बरजेश कुमार सिंग हो गए जिसकी जम करना के वल पिटाई की गई बलकि उसे गंभी रूप से जखमी कर दिया गया बरजेश सिंग ने सदर स्पताल में उपशार कराने के बाद इस मामले में राकेश कुमार जहा राहूल कुमार बाबू जहा समेत करीब एक दरजलों को आरोपी बनाते हुए अस्थाने थाना में शिकायत की है बरजेश सिंग की पिटाई से समाज के कई लोग दुखी दिखे और समाज के लोगों ने कहा कि एस मेकर्श का तांडव हासिंग बोड में चरम पर है जिससे अच्छे घरों के बच्चे भी प्रभावित हो रहे हैं और पूलिस थाना बगल में रहने के बावजुद भी और समाजिक तत्तों पर कोई ठोस कारवाई नहीं हो पा रही है दस दिन पूर्भ मोबाइल चीनने का प्रियास किया जिसमें वो सफल रहा तो उसी के खुननत से फिर जो है दूबारा इबगल में ही मेरा बतिजा उदर से आ रहा था उदर से तिन्चार लर्का में गेड़ लिया उसके बाद और लर्का आया जिसमें हमको कोन किया अगया कि वहां से जैसे ही आए आने के बाद देखते हैं कि भीरभरा काषिणा इत वागो पीज बचाओ में जब गए जाने के बाद जो हूँ दो है वह वन्चून और बाप जां तो इस सब वार करती है पिस्टल के पर पिस्टल था कि आफ गल्वी किस टाब कर दो किया थाफ फिर् कि अधैना तरफ से क्या रथ तरफ से आधेश आया कि हम उचित करवाई करें दे़िए यह जब करते रहता है और आब में आया है कि अभी किसी के साथ जो है शिनाल अप्ति किया है दुखत घटना घटी है हम यहां के अस्पानिय पर्शासन से पुलिस जिला प्रदेकारी महदर से मैं मांग करना चाहता हूं इस तरह भी जबी घटना होती है इस जटना पंकुछ लेगे और यह नए नए लड़क से मांग करना चाहता हूं कि इस तरह के घटना को पुछ लगाए और करिश करिश जा दे और यह बर्जे सिंग हमारे युवाज जिल के महानगर के सेक्टर अध्यक्ष है मैं इससे भी बहुत दुखी हो कि इस तरह कि इनके साथ घटना हुआ है जो मैं बहुत दुखी हूं और यहां के इस भी मैंने बात किया बोला कि करिश करवाई करेंगें और फिर यहां के भी सबस्राइब से भी मैं मांग करना चाहता हूं कि कि इंके सब घटना हुई है घटना में जास तानिया तर पर जाज कर अपरादिस में इस घटमा में जो भी लोग सनलित है ज़िस जाती धर्म से उसे मुझे मतलब नहीं है उनको करिश करिश जा दिला है वियाराजा बासबोर्ट जब से इसका गठन हुआ नाइटिफोर में तब से आए दिन आज तक ये अपरादियों का जवावरा है हर तरह के तब कर अपरादिय यहां के चल लेते हैं और आज करो ने हैं यहां बहुत सारे लोग एस मैग का धन्दा यह allow her इना के अच्छे बच्चे यह उसमें जाकर के समिलित होते हैं और अपने आपको भूल जाते हैं कि हमारा यह विगार्जियन है हम प्रसासन से यह अपील करते हैं कि इस तरह के जो भी चीजे हैं इस पर पावंदी लगाना अवेसेख है क्योंकि हम लोग महला में राते हैं हमारा बाल बच्चा महला में राते हैं उस पर निगरानी हम लोग नहीं कर पाते हैं जिस कारण पड़ेस्थानी होता है आज माली किसी बच्चे को यदि मार लग जाती है गार्जियन किसी का भी हो चाहिए वो किसी का भी बच्चा हो यदि ऐसा होता है तो महले में बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है और हम प्रसासन से आगरा करते हैं इस पर ज्यादा से ज्यादा अंकुष लगाया जा ताकि इस गटना की प्रणाविडिती फिर कभी किसी के साथ नहीं करके हम लोग स्पी साहब से खुद प्रसली मिलेंगे और मांग रखेंगे यह जो लरके हैं जो आज बजेश कुमार सिंग के साथ यह गटना किया है यह लोग आए दिन मोबाइल चिंताई मोबाइल चिंताई और गारी चोड़ी चैन घिचने वला काम यह सब अक्सर करते हैं और गाजा और सिरफ यह सब का धनाई लोग करते हैं यह लोग आर्दस लरका का टीम है यह लोग काम ही ऐसा है और पूरे हमारे होसिंग बोड को जो है बदलाम करके रख दिया है और आए दिन कुछ ने कुछ होते रह हमारे घर के स्थिक सामने 300 फिट के दूरी पर एक रिक्सा वाले के मूँ में पिस्टल घुसा दिया था अब लोग ठाना को सुचना क्यों ने देते हैं ठाना को भी जानकारी है ठाना लेकिन उस पर कोई अंकुछ न लगा पाई